Developmental Molecular Biologist and Research Consultant John Madina कहते हैं के हमारी सारी Problems की जड़ हमारे दिमाग का सोचने का तरीका है और ये तबी ठीक हो सकता है जब हम दिमाग के ज़रूरी Rules को जान लें तो इसी लिए उन्होंने हमारे लिए New York Times की Best Seller Book Brain Rules लिखी है जिसमें उन्होंने 12 Scientific Brain Rules बताए हैं जिने जानके और फॉलो करके हम अपने पढ़ने की, सीखने की और काम करने की पावर को 10 गुना बढ़ा सकते हैं जहाए आप एक Businessman हो या Job Working हो, Student हो या Even Teacher ये 12 तरीके आपकी Performance नेक्स लेवल पे ले जाएंगे और डेली लाइफ में आपके लिए चीज़े आसान करके आपकी लाइफ को आपको और आपके ब्रेन को पहले से बहतर और स्मार्ट बनाएंगे तो आए जानते हैं वो 12 Rules Rule No.1 हम इंसानों का दिमाग एक Survival Organ है जो समय के साथ Evolve हुआ है हम इंसानों के Evolve याने के विक्सित होने के साथ ही हमारे सोचने का तरीका और Survival की टेक्निक्स भी पहले से Evolve और अलग हुई है चाहे हम इस वर्ल्ड में सबसे तैकतवर ना हो लेकिन हमने वक्त के साथ सबसे ज़्यादा strongest brain develop किया है और यही हमारे Survival का भी रीजन है चाहे फिर वो हमारे हिस्ट्री हो या हमारा आज हमारा actions को analyze करना और जिन्दा रहने के लिए दूसरे इंसानों के साथ cooperate करना ही हमारी हसारों सालों से survival strategy रही है ताकि हमें survive करने के लिए मदद मिले और जिन्दा रहने के लिए कि हम अपने genes को आगे भी बढ़ा सके और अगर हमारा environment और आसपास की लोग हमारे goals को support करते हैं तो हमारी productivity और creativity भी boost होती है लेकिन अगर हमारे यह relations, connections और understanding दूसरे लोगों के साथ सही ना हो तो वो group और environment हमारे brain और हमारी life दोनों को बेकार बना देता है और यही चीज हमारी वक्त से पहले death का भी reason बन सकती है तो सिर्फ strongest brain survive करते हैं ना कि strongest bodies रूल नमबर टू, exercise करना हमारे brain की power को बढ़ाता है researchers ने दो तरीके की population पे एक study की, जो एक दूसरे से अलग lifestyle जीते थे ग्रूप A में वो लोग थे जो रोजाना physical exercise करते थे और highly active रहते थे और वहीं दूसरी तरफ, ग्रूप B में वो लोग थे जो कोई भी physical exercise या activities नहीं करते थे तो, researchers ने पाया कि ग्रूप A का cognitive score जादा था ग्रूप B के मुकाबले वैसे तो हमारा brain रोज 19 किलोमेटर चलने के लिए बना है लेकिन अगर हम हफते में 2-3 दिन 30 मिनट भी कोई physical exercise करें तो हम अपने दिमाग की energy को बढ़ा के सोचने और सीखने की power को बढ़ा सकते हैं क्योंकि exercise brain में blood पहुँचाती है और फिर वही blood energy glucose की मदद से brain में toxic cells को खतम करती हैं ताकि oxygen का flow हमारे brain से brain fog और thinking block क्लियर कर सकें साथी brain में ज़्यादा neurons पहुँच सकें और वो neurons हमारी creativity और mental sharpness को बढ़ा सकें रून लंबर 3 अच्छी नीन हमारे सोच को सही और productive बनाती हैं प्रॉपर sleep ना मिलने के कारण brain, हमारे focus केंने की power, brain functions, memory, mood और इवन logical thinking को भी वक्त के साथ damage करता जाता है एक story में ये तक पता चला कि सिर्फ 26 minute sleep nap लेने से NASA के pilots की performance 34% तक बढ़ गई थी तो अगर आप भी दिन बर ठका हुआ फील करते हो या दोपैर में आपके सोने का मन करता है तो ये common है क्योंकि दोपैर 3 बचे के आसपास दिमाग में बायो chemical के बीच एक जंग चल रही होती है जिसमें एक तरफ जगे रहने की कोशिश होती है तो दूसरी तरफ सोने का मन करता है तो उस वक्त अगर possible हो तो हमें कुछ देर की जपी ज़रूर लेनी चाहिए डॉक्टर मरीना का कहना है कि असल में हमारा brain सोने के दौरान भी rest नहीं कर रहा होता वो दिन भर की information को process और चीज़े learn कर रहा होता है लेकिन हमारे लिए proper sleep और naps लेना बहुत ज़रूरी है एक productive mind के लिए Rule No.4 हमेशा चिंदा करना हमारी learning ability और दिमाग दोनों को damage करता है हमारा brain लगबग सिर्फ 30 seconds तक चलने वाले stress से निपटने के लिए ही बना है अगर आपको घर में, class में या job में आपको रोजाना काफी ज़ादा stress experience करना पड़ता है तो यही stress आपके life में successful होने के chances को भी effect करता है मतलब अगर आपके घर का environment ठीक नहीं है तो उसका stress आपकी job में या class में आपको परेशान करेगा और आपकी performance और productivity को खराब करेगा क्योंकि ज़्यादा stress से cortisol बढ़ने के कारण हिपो campus में cells damage होने लग जाते हैं और हमारे ठीक से सोचने और याद करने की ability कमजोर होने लग जाती है तो अगर आपकी relations ठीक नहीं है और इस बात का आपको stress होता है तो उन्हें ठीक करो और अपने घर का stress अपने office या class में लेके मत जाओ जिन चीजों और लोगों को control नहीं कर सकते उनका stress आपको नहीं लेना चाहिए Rule No.5 हर दिमाग differently wired होता है हमें school में बताया गया था कि हम इंसानों का brain एक जसा होता है लेकिन ये information गलत है काफी research के बाद scientist ने बताया कि हर इंसान की brain की wiring अलग होती है हम अपने brain को develop तो कर सकते हैं लेकिन हमारा brain किसी और की तरह बिलकुल सेम नहीं हो सकता यहां तक के दो जुड़वा बच्चों का भी नहीं different brain wiring को हमारा education system ignore करता है grade system के थ्रियो जहां हमारे intelligence को हमारे test और exams के marks and percentage से ना पा जाता है जबकि हर student का, employee का या customer का brain differently wired होता है जिस वजह से businesses like Amazon, worldwide, करोडों लोगों के information और interest जानके successful company बनी है तभी अगर हम सिर्फ एक बार किसी product को Amazon या कोई और site में सिर्फ देखते हैं तो फिर वो product हमारे सारे social media platform में हमें दिखाई देता है rule number six हम इंसान boring चीजों पे ध्यान नहीं देते हम सिर्फ उनी चीजों पे ध्यान देते हैं जिनके फीचे हमारा interest, profit, emotion या culture जुड़ा हुआ हो इस बात से फरक नहीं पड़ता के आप कौन हो आपका brain consciously या subconsciously इन questions पे focus करता है जैसे क्या मैं ये खा सकता हूँ, क्या ये मुझे खा सकता है क्या मैं इससे relation बना सकता हूँ या क्या मैंने इससे देखा है और interest या reason ढूंडता है brain multitasking के लिए नहीं बना लेकिन फिर भी offices और schools multitasking करना encourage करते हैं multitasking हमारे गलती और failure के chances 50% तक बढ़ा देती है rule number 7 हमें कुछ भी सीखने के लिए या याद रखने के लिए information को repeat करना चाहिए हमारा brain कुछ important information को ही ज़्यादा देर तक store करके रखता है बाकी की unimportant जीज़ों को हमारी short term memory erase करना शुरू कर देती है तभी vision board, written goals या reminders ज़रूरी है हमारे brain को याद दिलाने के लिए के ये information important है अगर आपको किसी चीज़ को याद करना है या किसी चीज़ को सीख के उसमें best बनना है तो आप उस चीज़ को हर कुछ देर बाद repeat करो जिससे की practice हो सके और बार बार एक चीज़ पे ध्यान रखा जा सके rule number 8 हमारे सभी senses एक साथ काम करते हैं तो हमें उन सभी का पूरी तरह से use करना चाहिए हमारी smell करने की senses ही buttery popcorn से सीधा हमें movie theater की याद दिलाती है या बारिश और फूलों की खुश्बू हमें किसी person, situation और जैगे की याद दिलाती है तो अगर आपको पढ़ते वक्त या काम करते वक्त कुछ याद करना हो तो आप उसके साथ एक smell या fragrance को जोड सकते हो अब चाहे या आपका perfume हो या room candle आपको जब भी वो smell आएगी आपको past में हुई information याद आएगी और इसके chances 10 से 50% भी हो सकते हैं rule number 9 हमारी देखने की sense हमारी सबी senses से ज़्यादा होती है हम visually देखी गई information को ज़्यादा याद रखते हैं compare to सुनी गई या पढ़ी हुई आपको biographies पढ़के शायद याद नहीं होगा कि कौन से page number पे exactly क्या बात या situation लिखी थी लेकिन अगर उसी biography पे कोई film बनी होगी तो उस movie के scenes आपको अच्छे से याद होगे क्योंकि हमने अपनी history में जानवरो खाना, खत्रा, situation और इंसानों को देखने के बाद ही जाना है कि हमारे लिए क्या सही है और क्या नहीं और फिर उसी visual power को हमने art या literature में convert किया ताकि हम चीजों को visual याद रख सकें Rule number 10 Music सुनना या compose करना हमें smart बना सकता है Dr. Medina की wife भी एक classical music composer रह चुकी है और उन जैसे ही काफी musicians को observe और study करके ही author ने जाना कि हमारा music taste हमारी personality को show करता है और music हमारी memory और skills को sharp भी कर सकता है Music compose करना हमारी reading ability, maths और emotional intelligence को बढ़ा सकता है और music सुनना हमारी mood को change और vocabulary इंप्रूव कर सकता है ये age to age और interest में depend करता है Rule number 11 Male और female का दिमाग एक दूसरे से different होता है एक बर researcher Larry कहिल ने males और females को एक horror movie दिखाई और पाया की उस दौरान males के brain का सिर्फ right hemisphere काम कर रहा है और left हिस्सा शान था वही females का left hemisphere काम कर रहा था और right हिस्सा शान था जिससे उन्हें पता चला के males और females का stress handle करने का सोचने का और काम करने का तरीका एक दूसरे से काफी अलग होता है और ऐसी ही काफी case studies करने के बाद mental health professionals को पता चला के females males से ज़्यादा depressed होती हैं और nervous हो जाती हैं और puberty के दौरान वो काफी anxiety भी feel करती हैं वहीं लड़के puberty के दौरान anti-social हो जाते हैं males और females का emotions को handle करने का तरीका भी एक दूसरे से काफी अलग होता है rule number 12 हम इनसान एक powerful और natural explorers हैं हमेशा कुछ नया explore करने का desire हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ता लेकिन हम ज़्यादा तर अपनी classes या office के cubicle में ही फसे रहते हैं जबकि हम humans नई चीज़ा explore करने के लिए और सीखने के लिए बने हैं हम बचपन में कितने curious होते हैं हर एक चीज़ को तोड़के या खोलके हमें उसके बारे में जानना होता था लेकिन यही चीज़ उमर बढ़ने के साथ कम हो जाती है Google अपने employees को हमेशा at least 20% time देता है explore करने के लिए और यही exploration ने Gmail और Google News आइडियास को invent करा तो हमें भी बच्चों की तरही कुछ different explore या try करते रहना चाहिए great idea और brain growth के लिए तो यह वीडियो यहें खतम होती है अगर आप चाहते हो के हम किसी particular topic पे या problem पे वीडियो बनाए तो please comment box में बताओ हम उस पे वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे क्योंकि हम यहाँ आपकी help करना चाहते हैं और हाँ subscribe करके और bell icon को on करके इस channel को grow करने में support करो Thank you for watching